ओम नारायण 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 नारायण। सभी मित्रों को राम राम। दोस्तों, अभी हम Review करने वाले हैं Cobalt Blue, इस Netflix की नई हिंदी फिल्म का, जिसके राइटर और डायरेक्टर है सचिन कुंदड़कर। फिल्म कुल मिलाकर एक घंटे और बावन मिनट की है और अभी चार दिन पहले ही दो अप्रैल को इसे Netflix पर रिलीज़ किया गया। आ, कल काफ़ी दिनों के बाद में मैंने Netflix ओपन किया। पिछले लगभग बीस पच्चीस दिनों से मैंने Netflix पर कोई कंटेंट देखा ही नहीं था, मतलब समय नहीं मिला। बीच में एक दो बार ऐसे ओपन भी किया था पर कुछ देखने का मन नहीं हुआ था। जब से कश्मीर फाइल्स रिलीज़ हुई थी मैं अपना पूरा ध्यान उस पर ही दे रहा था। उसके बाद में आर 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 रिलीज़ हुई तो काफ़ी दिनों के बाद में मैंने Netflix ओपन किया। ओपन करते ही ऊपर जो न्यू रिलीजेस वाली जो लिस्ट थी उसमें Cobalt Blue मुझे दिखाई दी, प्रतीक बब्बर का चेहरा था, तो सोचा चलो देख लेते हैं Netflix ने नया क्या बनाया है, क्या नई चीज़ उन्होंने रिलीज़ की है। वैसे Netflix का कंटेंट देखने से पहले हमेशा मुझे अपने आप को बहुत ढाढ़स बंधाना पड़ता है कि पता नहीं इस बार मैं कौन सा टॉर्चर झेलने के लिए जा रहा हूँ, कितना परेशान ये कंटेंट मुझे करने वाला है। और हर बार हर बार मैं जो सोचकर Netflix India का कंटेंट देखता हूँ बस वैसा ही एक्सपीरियंस वो कंटेंट मुझे देता है। Netflix India कभी भी हमें निराश नहीं करता अपने वर्स्ट कंटेंट से। और मैं जो कहता हूँ ना कि भाई Netflix India एक डंपिंग यार्ड बन गया है जहाँ पर सभी प्रकार का ये जो ऐसा कचरा कंटेंट है ना वो जा लाकर फेंका जा रहा है। और बस Cobalt Blue भी बस वैसा ही एक कंटेंट है। इस फिल्म ने मुझे केवल टॉर्चर नहीं किया, मेरे पास इसके लिए शब्द नहीं है। ये केवल टॉर्चर नहीं था, क्या कहूँ मैं, मतलब विकृत मानसिकता के साथ बनाया गया कंटेंट, विचित्र, डिस्गस्टिंग यार, घटिया, घिनौना, मेरे पास शब्द नहीं है इतने वाहियात कंटेंट के लिए। सच में इतना टॉर्चर किया है ना इस कंटेंट ने मुझे कि मैं कितना अंदर से परेशान हूं, कितना मुझे इसने टॉर्चर किया है, परेशान किया है, सताया है मुझे, जिसके लिए मेरे पास शब्द ही नहीं है मैं अपनी उस पीड़ा को वर्णन कर सकूं। इतना घटिया कंटेंट मैंने अपनी लाइफ में कभी नहीं देखा। ये इनका जो सो कॉल्ड ये जो आर्ट हाउस कंटेंट होता है भाई, हे भगवान, मुझे तो दया आती है यार ऐसे, मतलब क्या सोचकर ये फिल्म मेकर्स ऐसी फिल्में बनाते हैं, मुझे सच में उन पर दया आती है। बेचारे कितने परेशान हैं अपनी लाइफ में, क्योंकि बिना परेशानी परेशान हुए तो कोई व्यक्ति ऐसा कंटेंट बना ही नहीं सकता। कोई व्यक्ति खुद अपने जीवन में अगर परेशान हो तभी तो वो ऐसा कुछ कंटेंट लोगों के सामने लाएगा ना। क्यों हो भाई इतने परेशान, इतना मतलब जीवन में देखो अपने इर्द गिर्द क्या है, कितनी हमेशा बस ऐसा ये डिप्रेस्ड और परेशान करने वाला चेहरों पर अगर वो फिल्म के कैरेक्टर्स आप देखो, सबके मुरझाए हुए चेहरे, सब अंदर से जैसे इतने सताए हुए हैं, परेशान हैं, इतने इंद्रिय लंपट है, वासनाओं के पीछे इतने अंधे हो चुके हैं ये कैरेक्टर्स। लगभग सारा ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज होने वाला इनका कंटेंट एक जैसा ही, पूरी तरीके से वासनाओं में, इंद्रियों के सुख के पीछे इतने लंपट हो चुके हैं, होते हैं इनके ये कैरेक्टर्स कि उन्हें जीवन में दूसरा कुछ सूझता ही नहीं है। इसके भी कैरेक्टर्स सेम वैसे ही, क्या कहा है, एक ट्रेडिशनल मराठी फैमिली। और ये ट्रेडिशनल मराठी फैमिली केरला में रह रही है। काफ़ी वर्ष पहले उनका ट्रांसफ़र हुआ था, जो परिवार के आ, कौन नाम क्या है, मिस्टर दीक्षित, उनका ट्रांसफ़र हुआ था केरला में। पत्नी महाराष्ट्र में ही थी उनकी। और ये जो फैमिली है, सुबह सुबह घर में राम रक्षा वगैरह पढ़ते हुए उन्हें दिखाया है। वैसे ये बात तो सही है, आ, मेरी माँ भी मुझे बचपन में हर शाम शाम को आ, स्कूल से आने के बाद में शुभम करोति वगैरह हम पाठ करते थे। उसके बाद राम रक्षा का पाठ हर शाम को हम करते थे। हमारे गली में जितने भी बच्चे होते थे, हम सब साथ में मिलकर एक साथ में घर में मेरी माँ राम रक्षा का सबसे पाठ करवाती थी। आ, तो फिल्म में भी ये जो मराठी फैमिली दिखाई है, उनको ऐसे राम रक्षा का पाठ करने वाला, बड़ा ही भारतीय संस्कृति का सम्मान करने वाला उन्हें दिखाया है। और ये जो मिस्टर दीक्षित है, उनका कुछ वर्ष पहले जब केरला में ट्रांसफ़र हुआ था, तो वो अपनी पत्नी को क्या बोलते हैं कि अगर तुम जल्दी यहाँ पर नहीं आओगी ना केरला में, तो मैं अपनी शरीर की भूख मिटाने के अन्य दूसरे रास्ते भी जानता हूँ, हाँ, नहीं तो मैं दूसरे तरीकों से अपने शरीर की भूख मिटाऊंगा। और उसके <clears throat> मतलब पति के अत्याचारों से पीड़ित पत्नी दिखाई दिखाया गया है, जो ये दीक्षित फैमिली है। आ, तो उसके बाद में उनकी पत्नी केरला आ जाती है और तभी से ये परिवार केरला में ही रह रहा है। और इस परिवार की जो और पिछली जनरेशन है, दादा दादी, उनमें भी जो दादी है उसे भी पति के अत्याचारों से पीड़ित दिखाया है। और ये फिल्म में ऐसे कुछ डायलॉग्स आते हैं कि भाई जो दादाजी थे वो दादी को मारते थे और जो बहू है उस पर भी वो अत्याचार वगैरह करते थे। तो कुल मिलाकर ऐसे जो परंपराओं में विश्वास करने वाले जो पुरुष होते हैं वो कैसे निकृष्ट मानसिकता के होते हैं, विकृत होते हैं, जो परंपराओं में हिंदू संस्कृति में विश्वास करते हैं, उनको वैसा दिखाया है। केवल यही नहीं, जो अगली जनरेशन है, तीसरी जनरेशन में जो बेटे हैं मिस्टर दीक्षित के, दो बेटे और एक बेटी है उन्हें, तो एक जो बेटा है जिसका असीम नाम है, वो उसका भारतीय संस्कृति में बहुत विश्वास है। वो अपने पिता की तरह है, जनेऊ वगैरह पहनता है और उसे भी इसी प्रकार से विकृत निकृष्ट मानसिकता का दिखाया है। मतलब हर प्रकार से जो हिंदू घृणा है वो हमें इस फिल्म के मेकर्स की एक एक सीन में, एक एक डायलॉग में वो उछल उछल कर सामने आती है, वो हिंदू घृणा। तो ये जो असीम का कैरेक्टर है, जो अपने पिता की तरह है, संस्कृति में विश्वास करता है, जनेऊ पहनता है और वो विवाह, मैरिज सिस्टम में, विवाह में वो उसका विश्वास है, और वो शादी करना चाहता है। और शादी के बाद में वो कह रहा है एक सीन में कि भाई मैं तीन चार बच्चे पैदा करूँगा अपनी संस्कृति और अपने धर्म के लिए। और इसी प्रकार से काफ़ी ऐसे डायलॉग्स उससे बुलवाए गए हैं। उसके माध्यम से वो क्या दिखाना चाहते हैं वो समझ में आ जाता है हमें इस फिल्म के मेकर्स की क्या मानसिकता है या वो क्या दिखाना चाह रहे हैं। तो ऐसा ये असीम का कैरेक्टर है, उसके पिता का कैरेक्टर, माँ का कैरेक्टर, दादा दादी, ये सब बता दिया। अब बचे हैं दो लोग इस परिवार के, एक है असीम का भाई तनय और बहन क्या नाम है, अनुजा। तो तनय को गे दिखाया है और वो काफ़ी सेक्सुअली फ्रस्ट्रेटेड है, परेशान रहता है हमेशा से। उसके चेहरे की तरफ जब भी आप स्क्रीन पर देखोगे तो आपको देखने की इच्छा ही नहीं होगी, ऐसा पूरा फ्रस्ट्रेटेड चेहरा देखा ही नहीं जाएगा। और सेक्सुअली फ्रस्ट्रेटेड दिखाया है उसे, वो आईने के सामने खड़ा होकर अपने आप को ही किस कर रहा है। और इन सब बातों को नॉर्मलाइज करने का उन्होंने प्रयास किया है, आईने के सामने खड़े होकर खुद को ही किस करना और ऐसे पता नहीं डिप्रेस्ड पूरा उनका वो चेहरा और परेशान परेशान परेशान। वो एक तालाब के पास में खड़ा होकर अपने आप से ही बातें कर, तालाब में पैर रखकर अपने आप से ही वो बातें कर रहा है। पाब्लो नाम का एक कछुआ वो कह रहा है, पर वो खुद से ही बात कर रहा होता है वहाँ पर तालाब में पाँव डालकर। मतलब जो वो कैरेक्टर्स है वो पूरी तरीके से अपने सेक्सुअली फ्रस्ट्रेटेड और अपनी वासनाओं के पीछे बस वो पागल हो चुका है, ऐसा ये कैरेक्टर दिखाया है तनय का। और जो अनुजा है वो भी मतलब ये संस्कृति वगैरह इन बातों में विश्वास नहीं करती है, कम्युनिस्ट विचारधारा उसे काफ़ी पसंद है ऐसा वो बोलती है। लाइट आ गई <laughs> एक मिनट। तो कम्युनिस्ट विचारधारा उसे काफ़ी पसंद है, वो कहती है, बाल वगैरह वो बढ़ाती नहीं है, बॉयकट उसने किया हुआ है और वैसा ही वो घर में रहती है। और इस बात से उसका कोई घर में विरोध भी नहीं कर रहा है, वो जैसा जीना चाहती है वैसे उसे जीने दिया जा रहा है। पर परिवार का ये कहना है कि भाई तुम शादी कर लो। अब जो असीम है जिसकी संस्कृति में वगैरह विश्वास दिखाया है, बड़ा बेटा घर का, उसकी शादी होने से पहले बहन की शादी उन्हें करना है। तो अनुजा तो शादी करना नहीं चाहती, उसका तो स्पोर्ट्स में उसकी रुचि दिखाई है, पर परिवार उसके साथ ज़बरदस्ती कर रहा है शादी के लिए। और फिर बाद में अनुजा को घर से वो भागने का निर्णय लेती है वगैरह वगैरह, वो बातें दिखाई है। पर उससे पहले अनुजा को ट्रेडिशनल कपड़ों में, अपने भारतीय संस्कृति का जो जो भी पोशाक पहनावा हमारा होता है, एक स्त्री का जो साड़ी हो या सोलह श्रृंगार आदि करना, वो करते हुए एक सीन में, दो तीन सीन में अनुजा को वैसे दिखाया है साड़ी वगैरह पहने हुए। और इतना घटिया तरीके से उस साड़ी को, सोलह श्रृंगार को इतने घटिया तरीके से दिखाया है, इतना घटिया मेकअप किया है, घटिया से घटिया तरीके से उसे दिखाया है कि जैसे सोलह श्रृंगार और साड़ी पहनने के बाद में स्त्री कैसे बहुत, क्या कहूँ, मेरे पास शब्द नहीं है यार, मतलब वो कितनी खराब दिख रही है। ये कुल मिलाकर साड़ी में या भारतीय संस्कृति का जो पहनावा होता है उसमें वो स्त्री कैसे खराब दिख रही है अनुजा, वो उन्होंने दिखाया है। मतलब इतना घटिया मेकअप तो मैंने अपनी लाइफ में कभी नहीं देखा।
और फिर वो अपने इस ट्रेडिशनल जो सोलह श्रृंगार है, कपड़े वगैरह है, वो फिल्म के एंडिंग में ऐसे फेंक देती है और शहर की तरफ भागती है वो। तो ये जो अत्याचारी ट्रेडिशनल मराठी फैमिली दिखाई है, उससे ये फिर अनुजा बाद में फिल्म के एंडिंग में अपने भारतीय संस्कृति के पहनावे को ऐसे फेंक देती है निकाल कर और वो शहरों की तरफ भाग रही है। अब तनय का जो कैरेक्टर है वो उनके घर में फिर एक दिन एक किराएदार रहने के लिए आता है। प्रतीक बब्बर का एक कैरेक्टर है जिसका नाम वगैरह नहीं बताया गया, चित्रकार है वो, आर्टिस्ट है, पेंट वगैरह दीवारों पर वगैरह, वो ग्रेफिटी वगैरह जो भी कहते हैं पता नहीं। तो वो ये प्रतीक बब्बर का कैरेक्टर है। तो इस प्रतीक बब्बर से तनय और अनुजा दोनों ही दोनों को ही फिल्म में प्रेम करते हुए दिखाया है और प्रतीक बब्बर, बब्बर भी दोनों के साथ में सो रहा है। और तनय फिर बाद में जब तनय को पता चलता है कि भाई प्रतीक बब्बर और अनुजा उसकी बहन एक साथ में थे और वो घर में फिर अनुजा उस प्रतीक बब्बर के कैरेक्टर के साथ में भाग जाती है। बाद में प्रतीक बब्बर गायब हो जाता है, फिर अनुजा घर में वापस आती है और फिर उसके बाद में वो अपने स्पोर्ट्स के लिए घर से भागती है एंडिंग में। तो तनय को जब ये सब देखता है तो वो और ज़्यादा परेशान हो जाता है, डिप्रेस्ड हो जाता है कि भाई मैंने जिस से प्रेम किया वो प्रतीक बब्बर का कैरेक्टर वो ऐसा कैसे कर सकता है मेरे साथ में वगैरह वगैरह। और फिर वो भी अपने घर से एंडिंग में भाग जाता है ये तनय, और इधर उधर वो भटक रहा है। आ, फिर एंडिंग में मतलब चोरी करके वगैरह खाते हुए उसे दिखाया है। एक ट्रेन में वो सो रहा था तो उसका टाइपराइटर भी लेकर कोई भाग जाता है। फिर एक जगह एंडिंग में बैठकर वो आ, पूरा ऐसा बाल वगैरह बढ़ गए हैं उसके, और फिर वो Cobalt Blue नाम की ये नॉवेल या पुस्तक जो भी है वो वो लिखता है। भाई इतना भयानक टॉर्चर थी ये फिल्म, मैंने कैसे कंप्लीट की मुझे ही पता है। सताया है लिटरली इस फिल्म ने मुझे सताया है। और इनके पास कोई नया कंटेंट है ही नहीं क्या यार, हर फिल्म में वही अत्याचार करने वाले माता पिता और ये सेक्सुअली फ्रस्ट्रेटेड कैरेक्टर्स और वैवाहिक बलात्कार करने वाला पुरुष या फिर नपुंसक पुरुष, और ये, ये, इनका इसके अलावा इनको कोई फैमिलीज कैसे लिखी जाती है, क्या होती है, कुछ सूझता ही नहीं है क्या। 99% कंटेंट इनका वैसा ही है। एक मिनट, बाकी एक बात है, फिल्म टेक्निकली वेल मेड है, मतलब जो सिनेमेटोग्राफी है बहुत सुंदरता से उन्होंने चित्रण किया है सभी सीन्स का फिल्म में, पर उसका क्या करना है, मतलब अचार डालना है, बहुत बढ़िया से उन्होंने शूट किया है तो <laughs> हाँ टेक्निकली बहुत वेल मेड है भाई फिल्म। दोस्तों वीडियो के अंत में एक और बात मैं यहाँ पर कहना चाहता हूँ। हमारे भारत की जो लिबरल फिल्म मेकर्स है ना, उन्हें ये call me by your name या इटालियन, फ्रेंच, स्पेनिश कंटेंट देखना छोड़कर थोड़ा भारत के लोगों के साथ समय बिताना चाहिए, थोड़ा गांव में घूमना चाहिए, उन लोगों के साथ वहाँ पर समय बिताना चाहिए, या शहरों में ही थोड़ा सा जो हमारे मध्यम वर्गीय परिवार है उनकी क्या समस्याएं हैं उनके साथ में थोड़ा सा समय बिताना चाहिए, अपने एयर कंडीशन कमरों से, चार दीवारी से बाहर निकलना चाहिए, तब वो शायद ढंग का कुछ कंटेंट बना पाए जिसके साथ भारत के लोग जुड़ पाए।
पर पता नहीं, बस कुछ ऐसा बाहर का कंटेंट देख देख कर इन लोगों को लगता है कि वैसा ही कुछ हम ऐसा कॉपी पेस्ट कर देंगे तो हम बहुत कूल लगेंगे। हाँ? कुछ ऐसा नेशनल इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल्स में हमारे ऊपर ऐसा अवार्ड्स की बौछार होगी। भाई इस मानसिकता से बाहर निकलना चाहिए हमारे भारत के इन सो कॉल्ड फिल्म मेकर्स को। मैं Cobalt Blue को दूंगा zero out of ten stars. Parental guidance की बात करें तो फिल्म में सेक्स सीन है, सेमी न्यूड सीन्स है, तो परिवार के साथ देखने जैसी तो ये चीज़ बिल्कुल भी नहीं है। बाकी दोस्तों आपने अगर गलती से ये चीज़ देख ली है तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।